सभी का मंगल हो। नमस्कार। मैं सभी नौजवान से लेकर बड़े बुजुर्गों तक में मैं एक अनुरोध करूंगा। इन दिनों में कुछ बातें आई हैं दो तीन, तभी मैं कहना आई तो पहले भी थी, मैंने इतना ध्यान नहीं दिया। मृतकों के प्रति रुझान, हमारे घर के जो प्रियजन चले गए हैं तो फिर हम उसमें इतने मतलब वो हो जाते हैं, भाव विवल हो जाते हैं कि हमें बस यूं लगता है कोई हमें ऐसा मिल जाए, कोई तरीका मिल जाए, कोई व्यक्ति मिल जाए जो हमारे क्या कहते हैं, जो हमारे जो भी गए हैं संसार से, उनसे बातें करा दे या अगर उनका चेहरा दिखा दे, जो भी कुछ वगैरह वगैरह जो भावना है। कृपया करके शास्त्र इस चीज की आज्ञा नहीं देता है, मनोविज्ञान भी नहीं देता। अगर आप सोचते हो मनोविज्ञान इस चीज की आज्ञा देता है तो बिल्कुल नहीं। हम एक ऐसे सभ्य इंसान हैं, साधारण नागरिक है, हमें क्यों इन चीजों में जाना। ये चीजें नहीं, कोई बहुत भारी कोई मुसीबत तो भी कोई विशेष कार्य के लिए कहीं कोई ऐसी चीज होती भी है, ठीक है ना, जो बात करवाते हैं, मिलवाते हैं, लेकिन उससे ज्यादा हमें नहीं चलना चाहिए, नहीं कुछ करना चाहिए। वो भी कोई कोई होते हैं, बहुत कम मिलते हैं, ठीक है। थोड़ा इनका चलन विदेशों में तो है फिर भी, तो इसीलिए इन चक्रों में नहीं पड़ना चाहिए। अपने शास्त्रों में तो पूर्णतः निषेध है दो कारण से। एक तो हमें इन सिस्टम में नहीं पड़ना चाहिए, दूसरी चीज ये केवल कहने के लिए की बात होती है जी, एक बार एक बार एक बार एक बार कुछ नहीं होता, और फिर भूख बढ़ती चलती है और उससे क्या हमारा मानसिक संतुलन भी आए बाएं होए चलता है और हमारे कार्य में बाधा बनती है। दूसरी चीज क्या रहती है कि ये चीजें आप इस बात पर गौर करिए, हम किसी भी तरह के प्रयास के द्वारा जब अपने पूर्वजों को, अपने मृतक को बुलाते हैं किसी भी द्वारा, जैसे कई विद्याएं मतलब प्लान चीट है और भगवान कई तरह के तरीके हैं, तो उसमें क्या रहता है ये मत भूलिए, कई बार गलत आत्माएं भी आ जाती हैं बहुत जल्दी, वो तो बहुत जल्दी आती हैं और उसके बाद खेल बहुत बिगड़ जाता है। दूसरी बात, अगर हमारे भी पूर्वजों की आती तो उनको तकलीफ होती है। आप खुश होते हो, देखो मैंने देख लिया बात, उनको तकलीफ होती है। ऐसा मैंने पढ़ा है और सुना भी है। मैंने जितना सुना पढ़ा जो समझा मैंने आपके सामने रख दिया। इसीलिए आप साधारण रहिए, कोई भगवान का जाप करिए, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ ये है कि अगर वो आपके भाई उनकी मुक्ति नहीं हुई और आपके आसपास है या जैसा भी कुछ है, कभी कभी आपको वैसे ही आभास हो जाएगा, आपको जैसे कुछ लगा, अदरवाइज नहीं तो कोई मन में मत सोचिए कि मेरे मुंह से बोल रहे हैं नहीं बोल रहे हैं, मेरे को सपने में दर्शन देते हैं नहीं देते हैं, मेरे को आभास होता नहीं, तो कोई बात नहीं। भगवान का जितना जाप करोगे उनके निमित्त करो। सभी पुरुष पितरों के प्रति एक माला अपनी पसंदीदा भगवान जी की रोज करा करो, ठीक है ना, चाहे राम राम करो, कुछ भी करो, उससे उनको शांति मिलती है, तृप्ति होती है, बढ़िया रहता है। मंगल कामना, नमस्कार। हाँ, मृतकों से आपको लाभ कैसे मिल सकता है वो भी आपको बता देता हूँ। प्रतिदिन उनके लिए, जैसे आप मान लीजिए जहाँ भी पितरों की जोत वगैरह करते हैं, उनके लिए पानी रखिए आप, पानी तो कम से कम होना ही चाहिए। और रोजाना कोई प्रसाद भी रख दो, कोई कुछ भी मतलब खाने पीने का अच्छे आता है, नहीं तो अमावस्या और कोई श्राद्धों के दिन वगैरह आदि, वो अच्छे ढंग से करिए, दिल से करिए, विद्वानों का सत्कार करिए, खुद भी दिल से सब कुछ करिए जो आपके हाथ में, ठीक है ना। और पितरों का क्या कहते हैं, मैंने इस वीडियो के अंदर पितरों का जाप भी बता रखा है, वैसे आप कहीं पे भी देख लो, पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, आपको करना चाहिए। नहीं तो उनकी निमित्त केवल ये जी, मैं अपने सभी पूर्वज पितरों के लिए मैं अपने भगवान जी का जाप करता हूँ। आप सब खुश रहें मेरे पे और मेरे परिवार पे आप अपना आशीर्वाद बनाए रखें। चाहे आप ओम ओम करते हो, ओम से लेकर गायत्री मंत्र तक जो करते हो अच्छा है। गायत्री मंत्र आता हो और भी उत्तम है, नहीं तो कोई भी जाप करिए, राम राम नारायण नारायण नारायण, सब सर्वोत्तम है। इस चीज पे गौर कर लीजिए, ठीक है। मंगल कामना, नमस्कार। छोटे से को अच्छे ढंग से लीजिए और मृतकों का लाभ एक और ढंग से भी लिया जा सकता है। हम जो क्या कहते हैं परिवार के सदस्य, उनको अधिक से अधिक खुश रखने का प्रयत्न करें। हम क्या करते हैं, आर्थिक दृष्टि से तो कर लेते हैं और कई तरह से, लेकिन कई तरह से हम करते नहीं। अपनी अपनी जीत चलाएंगे, अपनी बात को रखेंगे कुछ ज्यादा ही, ठीक है ना। मैंने भी धीरे धीरे सीखा है, मैंने भी समझा, मैं भी कोई अछूता नहीं हूँ। जो जवानी आपकी निकल रही है मेरे नौजवान बच्चों, जो किशोरावस्था आपकी निकल रही है वो मेरी निकल चुकी है, ठीक है ना। सीखते सीखते समझते समझते मैं भी इसमें आया कि वास्तव में पूर्वज पितरों का अगर आपको अच्छे ढंग से लाभ लेना है तो भगवान जी के प्रति पूर्ण आस्था करते हुए, उनका जप करते हुए, पाठ पूजा करते हुए और अपने परिवार में अपने बड़े बुजुर्गों को और भी जो है अपने सबको खुश रखते हुए चलना है। ज्यादा वाद विवाद का मौका ही बड़े बुजुर्गों से तो बिल्कुल भी नहीं। जहाँ पति है या पत्नी उनसे वाद विवाद का कोशिश करो कम से कम हो या नहीं हो, ज्यादा अच्छा है, जिससे परिवार में पवित्रता बनी रहती है। हम कुछ उस नियमों का भी पालन करें जो गृहस्थी के लिए अच्छे होते हैं, तो उससे आपके घर स्वर्ग जैसा रहेगा, बढ़िया रहेगा, पुरुष पितर खुश रहेंगे, भगवान का आशीर्वाद बना रहेगा। मंगल कामना, नमस्कार।